आप सभी को चैत्र की नवरात्रि की बहुत सारी शुभकामनाएं और मेरा प्रणाम। इस बार नवरात्रि शुरू हो रही है दो तारीख, दिन है शनिवार का, और ख़त्म होगी दस तारीख, दिन रहेगा रविवार का। इस बार हम अष्टमी मना रहे हैं नौ तारीख को और नौवीं और दसवीं रहेगी दस तारीख की। तो सबसे पहले हमको घट स्थापना का शुभ मुहूर्त कौन सा है शनिवार के दिन, इसको समझते हैं, जो कि शुरू होता है सुबह छः बज के दस मिनट से आठ बज के इकतीस मिनट तक। उसके बाद जो दूसरा शुभ मुहूर्त है वो है दिन में बारह बजे से लेकर बारह बज के पचास मिनट तक का। इसके बाद शाम को एक मुहूर्त आता है छः बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक का, और रात में आपको एक मुहूर्त मिलता है नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक का। इस बीच में कभी भी आप घट स्थापना कर सकते हैं। चैत्र की नवरात्रि में अधिकतर लोग अपने घर की पूजा की सफाई और घर की सफाई भी करते हैं। तो ख़ास तौर पे जब आप अपने यहाँ पे पूजा की सफाई करें और अगर आपके यहाँ पर पूजा का स्थान उत्तर दिशा में है और अगर आपने वहाँ पे लाल कपड़ा बिछाया हुआ है तो कोशिश करें कि इस बार हम इसे बदल लें और हम लाल कपड़े की जगह आप पीला कपड़ा बिछा सकते हो, पीला आसन बिछा सकते हो या सफ़ेद आसन बिछा सकते हैं। देखिए, उत्तर दिशा जो है वो जल की दिशा मानी जाती है और जब यहाँ पर किसी भी रूप में लाल कलर आएगा, चाहे वो आसन के रूप में क्यों ना हो, कहीं ना कहीं ये हमारे लिए समस्या को खड़ी करता है। जैसे जल में अग्नि आएगी ये हमें नुकसान देती ही है। अगर आपके यहाँ पे पूजा का स्थान पूर्व दिशा में है तो आप लाल आसन बिछा सकते हैं। साउथ ईस्ट में अगर आपके यहाँ पूजा का स्थान है तो भी आप लाल बिछा सकते हैं। पर अगर आपके यहाँ पूजा का स्थान पश्चिम दिशा में है तो यहाँ पर आपको सफ़ेद कपड़ा या सफ़ेद आसन ही बिछाना है। पर अनुमम लोगों के घर में पूजा का स्थान उत्तर दिशा में होता है और जब हम वास्तु करने जाते हैं तो इनके यहाँ लाल आसन पूरे पूजा के स्थान में बिछा रहता है। मान्यताएं भी यही चली आ रही हैं। पर आप कोशिश करिए कि उत्तर की दिशा में हम लाल आसन ना बिछाएं। आप भगवती को चुन्नी चढ़ा सकते हो, उनको वस्त्र चढ़ा सकते हैं, लेकिन जो आसन है जहां हम जो भगवान को बिछाएंगे वो या तो पीला बिछाइएगा या सफ़ेद, अगर आपका पूजा का स्थान उत्तर दिशा में है तो। अब पूजा में जब हम घट की स्थापना करते हैं तो एक बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि जब हम घट स्थापना करें तो जोत कभी भी हमारी दक्षिण दिशा की ओर नहीं होना चाहिए। जिनके यहाँ पर भी जोत दक्षिण दिशा की ओर होती है, साल भर में ऐसे लोगों को कुछ ना कुछ नुकसान या आघात ज़रूर होता है। तो कौन सी ऐसी दिशा है जिस दिशा में हमें जोत जलानी चाहिए? मतलब अगर आपने पूजा में अखंड ज्योति रखी है तो उसकी ज्योत आप पूर्व की दिशा में रख सकते हैं। जब ये ज्योत पूर्व की दिशा में होती है तो ये आपका मान, सम्मान और यश को बढ़ाती है। अगर ये पश्चिम दिशा में है तो ये आपके घर में संपन्नता पैदा करती है, आपको वैभव दिलाती है। अगर ये उत्तर दिशा में होगी तो ये आपको कीर्तिवान बनाएगा, आपका यश फैलेगा, आपके कामों में बहुत सफलताएं मिलेंगी। बस कलश स्थापना करते समय इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि कभी भी जो ज्योत है उसकी जो लौ है वो दक्षिण दिशा की ओर नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा 9 दिन आप माता को उनके प्रिय भोग लगाइए। पर जिनके घर में पति पत्नी में ज़्यादा कलेश हो रहा है और मानसिक अशांति है, ऐसे लोगों को नियम से 9 दिन माता को मक्खन का भोग अवश्य लगाना चाहिए, घर में कलेश दूर होंगे। जिनके घरों में बच्चे बिल्कुल बात नहीं सुनते, बड़ों का आदर नहीं करते और उनकी बात की अनसुनी करते हैं, ऐसे लोगों को माँ को 9 दिन लगातार जासुन जरूर चढ़ाना चाहिए, साथ में लाल चंदन, और अगर हो सके तो 9 के 9 दिन माता को ये श्रृंगार अवश्य चढ़ाएं, ये इस चीज़ों में राहत मिलेगी। इसके साथ साथ किसी की रिश्ते बिल्कुल टूटने के कगार पे आ गए हैं, घर में अति में कलेश है, पति पत्नी की बिल्कुल नहीं बन रही, हर तरफ से समस्या है, तो अष्टमी या नवमी के दिन आप किसी भी माता के मंदिर में अगर ध्वजा चढ़ाते हैं तो आपकी तकलीफ़ें दूर होती है। वैसे भी हमें 9 दिनों में एक दिन किसी भी माँ के मंदिर में ध्वजारोपण जरूर करना चाहिए। इससे हमारे कामों में सफलताएं मिलती है और हम यश और कीर्ति को पाते हैं। इस बार माता घोड़े में सवार होकर आ रही हैं, जो कि बहुत ही शुभ संकेत है। जब भी माँ घोड़े में सवार होकर आती है, ये यश और कीर्ति के साथ लक्ष्मी का भी प्रवेश माना जाता है, तो ये बहुत ही अच्छा है। और इस बार ये नवरात्रि हम सबके लिए बहुत शुभकारी और आनंदमयी हो, यही मनोकामना है। ऐसी और बहुत सारी काम की बातों के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। मैं काम की बातें लाता रहूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।